Hello guys, welcome to science workshop, this is Kusum here. Guys, इस वीडियो में मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ जो GAT-B का एग्जाम है, यानी ग्रेजुएट एप्टीट्यूड टेस्ट बायोटेक्नोलॉजी और बायोटेक्नोलॉजी एलिजिबिलिटी टेस्ट, ठीक है। इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिशन का जो लास्ट डेट था वो एक्सटेंड कर दिया गया है। इसका जो पहले लास्ट डेट था वो 31 मार्च 2023 था, लेकिन अभी इसको एक्सटेंड करके आगे बढ़ा दिया गया है 5 अप्रैल 2023 तक, ठीक है। अगर अभी तक किसी ने GAT-B का फॉर्म अप्लाई नहीं करा है, ठीक है, तो आप अभी भी आ, कर सकते हैं 5 अप्रैल 2023 तक, यानी 5 दिन का आपके पास में टाइम है। और ये एक एंट्रेंस एग्जाम होता है गाइस पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए। अगर आपको बायोटेक्नोलॉजी से रिलेटेड और इंडिया की टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटीज़ में अगर आपको एडमिशन चाहिए एमएससी के लिए, एमटेक के लिए, तो आपके लिए ये एग्ज़ाम बहुत ही बेनिफिट रहेगा। आप इस एग्ज़ाम को क्रैक करके टॉप मोस्ट जो इंडिया की यूनिवर्सिटीज़ है वहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। सो, जो भी बीएससी फाइनल ईयर की स्टूडेंट है वो भी ये अप्लाई कर सकता है GAT-B के लिए, ओके। और आप यहाँ देख सकते हैं examination graduate aptitude test biotechnology यानी GAT-B का जो submission of application form online है, लास्ट डेट है 5 अप्रैल 2023 शाम को 5 बजे तक रहेगा, ठीक है। और इसका जो पेमेंट है एप्लीकेशन के बाद में ये शाम को 11:30 बजे तक रहेगा 5 अप्रैल को ही। और इसके अंदर जो भी करेक्शन है करवाना हो आपको तो 8 अप्रैल से 9 अप्रैल तक 11:30 बजे तक ये करेक्शन विंडो जो है वो ओपन रहेगा। अगर एप्लीकेशन फॉर्म में आपको कुछ भी करेक्शन करवाना है तो 8 अप्रैल से 9 अप्रैल के बीच में आप करवा सकते हो। इसी तरह से बायोटेक्नोलॉजी जो एलिजिबिलिटी टेस्ट है उसका भी लास्ट डेट सेम ही है, फाइव अप्रैल 2023 शाम को 5 बजे तक रहेगा। और पेमेंट जो है वो आप 11:30 बजे तक कर सकते हो 5 अप्रैल को। और इसमें भी करेक्शन विंडो जो है वो 8 अप्रैल से 9 अप्रैल के बीच में ओपन रहेगा। आपको एप्लीकेशन में कुछ भी करेक्शन करना है तो 8 अप्रैल से 9 अप्रैल के बीच में कर सकते हो, ओके। सो गाइज, अगर इन्फॉर्मेशन आपको यूजफुल लगी तो प्लीज़ लाइक कर देना वीडियो को, शेयर कर देना जिसको भी ये इन्फॉर्मेशन की नीड लगे आपको। So thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।